एक कॉंकार सपना करता फुरक निर पॉप निर्वे है अकालूरत अजुनी सैभन गुर्परसाद पाकिस्तान के सुबह पंजाब का मरकज लाहौर कई हवालों से दुन्या के दूसरे बड़े और फदेन शहरों से मुम्ताज थैसित रखता है लाहौर की कई इजाजी खुसूस्यात में से एक इसकी रंगा रंग सकापत है तारीख के मुखलिक अजबार में जहां बहुत सी कौमों ने इस शहर पर हुकुमत के दौरान अपनी सकापत और तहजीद को मतारिख कराया वहां सिखों ने भी अपने गहरे नपूश छोड़े सिक मजब के बानी गुरू नानक जी 1479 इसवी में लहौर के करीब एक गाउं राय भूई के तिल्वंडी में पैदा हुए बाद अज़ा इस इस इलाके का नाम ननकाना साहब रख दिया गया बाद जी अपने नज़रियात में बहुत वसी थे और अपने अफकार में उन्होंने काइनात के दीगर अलूम को भी समोया हुआ था हम देखते हैं कि उनके मुख्तलिफ मज़ाहिब के साथ बिल्खसूस इसलाम के साथ जो उनका रिष्टा वबस्ता हुआ है वो ना हिंदूइजम के साथ हो सका है ना जुडाइजम के और दुनिया के किसी मज़भ के साथ बाबा जी की वो वबस्ती नहीं हुई अगर्चे सिक मजभ का हम पूरा तजजिया करें तो ऐसे है कि देर रूट सार इंदी हिंदूइजम और देर फ्रूट इस इसलाम यूं तो लाहॉर मोलों के दौरे हुकूमत के आवाखिर में ही सिक हमला आवरों की तबच्चो का मर्कज बन चुका था मगर सिक काम को पंजाब खुशूसन लाहॉर में रूच उस वक्त खासित हुआ जब कुजरावाला में पैदा होने वाले सिथ सर्दार रंजीट सिंहें उन्निस साल के अमर में लाहॉर के मुख्ट खिलाकों पर काबिस तीन सिक सर्दारों देना सिंग, उजज़ सिंग और सोधा सिंग के मख़ूट चुकूमत का फात्मा करते तारीख में पहली मजबूट सिक्थ हुकूमत की बन्याद रखे तारीख पंजब वो उन्वाने है कि जिस पर लिबरलिजम के लिए जितना भी बोला जाए वो बहुत काम है पंजब की धरती को ये वस्फ हासल है कि यहां पर जितने भी फार्नर इन्वेडर आते रहे पंजब की धरती उन सब को अपना स्पूत बना कर अपने सीने में समोती रही पंजब में पहली मरतबा पंजब के लोगों की हकूमत जो है वो महराजा रंजीत सिंग के जमाने से शुरू होती है सिख कौम महराजा रंजीत सिंग के दोरे होगोंत को सुनहरे दोर से तावीर करती है सिखों के नजदी महराजा रंजीत सिंग के दोर में अद्रो इंसाफ का बोल बाला था इस अधिसित इस बात का गवा है के महराजा रंजीत सिंग की फोज में उनके दो जरन्निल क्रिस्टन रहें उनका प्रएमिनिस्टर काजी अजीद उदीन जो हमेशा उनके साथ रहा और आखरी दम तक वो प्राइमिनिस्टर रहा वो मुसलमान थे इसे तरह उनकी फौज में सिख, मुसल्मान, हिंदू शामिल थे एक गोल्डन पिरिड महराजर रंजीट सिंग की रुराज को कहा जाता है उसकी वज़ा यह है कि महराजर रंजीट सिंग ने अपने दौर में उसकी जवाल का शिकार हो गया और सिर्फ तस साल के खलील अर्से में यह हकूमत अंदूने खाना साज़िशों का निशाना बनते बनते दम तोड़ गई इन साज़िशों का सबसे ज़ादा पाइदा अंग्रेजों ने उठाया सिखों ने अपनी हकूमत के आखरी दिनों में अंग्रेजों से दो बड़ी जंगे लड़ी जिनका मकसद अपनी हकूमत को बरतानवी राज के पंजे से बचाना था अलबता उनका मुकदर शिकस्त ही बनी ये 1849 था जब आखरी सिख खुक्मरान दिलीप सिंग ने पंजाब को अंग्रेजों के हवाले कर दिया सिख कौम के लिए ये इंतहाई अलमनाक वाकिया था जिसको भुलाना इस कौम के लिए मुश्किल है लाहौर सिखु के लिए कई हवालों से मुकद्स और नहायत आमियत का हामिल है आज भी लाहौर के मुख्लिफ इलापों में सिख्खों की तारीफी और मजहभी इमारते मौजूद है जिन में राजा रंजीत सिंग की मढ़ी, मजहभ के बानी, बाबा गुरू नानची समेख, कई अहम सिख्ख शक्सियात से वाबस्ता, तारीफी इमारतें और गुर्दवारे मौजूद है हर साल हजारों की तादाद में सिख्ख यात्री इन मुकद्दस मकामात की जियारत के लिए यहां आते हैं हकुमत पाकिस्तान और सुबाई हुकुमत की तरफ से इन यात्रियों के लिए हर तरहा की सहूलियात प्रहम की जाती थी यहां यह अपनी तमाम मजभी और सकाफ्ति रुसूमात को भरपूर अंदाज में मनाते हैं लहोर और पंजाबियां दिल खुले दें कोई भी इत्या आनना है पाई बारों आनना है हिंदुस्तान तो या लोकल सुबा सरहात तो आ जाना है बलुच्टान तो या सिंद तो इत्या के दो चार साला आनने उच ओ समझग पंजाबी बन जाने सिक मजब के रोहानी पेश्वा गुरू कहना भी है जिनकी तालिमात पर मबनी मुकद्दस किताब गुरू करंद साहब पंजाबी जबान और गुर्मों की रस्म फ़त्वी है गुद्वारों में नहाएत आकिदत और एहतराम से पढ़ी जाने वाली इस किताब में जहां सिक मजब के गुरू हजरात का कलाम शामिल है वहां बाज मुसल्मान सूफी शौरा का कलाम भी मिलता है गरंद साहब इसानों को आपस में प्यार, महपद, खुदा की वहतानियत और यगानगत की तालिम देती है प्यरा वहां सिदा दे आला अर्दा सुनी पगत अपने की सबजी पया किर पाला राओ जिव जिव वरसे हम बताया मन भी मैं सुशाफ की विचार हम दिव लोग करें दिव राती हम दिव लोग करें दिव राती सता सता हर एला जियो सिख कौम का शुमार उन अक्वाम में होता है जिनोंने अपनी जबान और सकाफत को अब तक बेहतरीन अंदाज में महफूज रखा है मेरे पाका विच पान सुदा प्यार लिखने लिखने मेरी किर पान ते जपर लागा ते मेरी ते हरते आखा दिवार लिखने खालसा सिखों की वो मकदस तहरीख है जिसके जर्य सिखों ने वैरूनी हमला आवरों से अपने वतन और सकाफत को बचाने के लिए मुसल्ला जितो जहद का आगास किया खालसा तहरीख के दोरान सिख मजब के पैरूकारों को सिख मार्शल आर्ट सिखाया जाता था जिसे पंजाबी में गत्का कहते हैं नित नए हत्यारों की इजाद के बावजूद सिखों की नौजवान नस्ल अपने आबाओ अजदात के इस कदीम हर भी फंद को नहीं बूली दहौर में भी सिखों की मुख्रित तक्रीबात के मौके पर इस फंद का मुझाहरा देखने को मिलता है तलवार बाजी और भालों से लड़ाई को भी सिख अपना वरास्ती फंद तसवर करते हैं ये वो फनून हैं जिन के जर्ये सिख कौम ना सिर्थ अपने बज़ुकों की सिकाफत को महफूज रखने में काम्याद हुई है बलके नौजवान लड़के और लड़कियां इस हर भी खेल को चाको चौबंद रहने और शफ्सी दिफार के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं सिखों के गुर्दवारों में आज भी सिख अमनों सुकून के साथ अपनी मधभी सरगर्मियों में मसूफ मिलते हैं लाहौर आज भी सिखों पर उतना ही महर्बान है जितना उनके दोरे हुकूमत में था और सिख भी इस शहर को अपने लिए इंतहाई मुकद्द समझते हैं पाकिस्तान और भारत के सरहत पर अम्न की धूप निकली हो या जंग के गहरे बादल सिख यात्रियों ने हर दोर में मुस्पत किर्दार अदा करके राबिदों को बहाल रखने की कोशिश की है माजी के ये जंगजू अब अम्न के सफीर है